सेनेटरी पेट का उपयोग अनिक बिमारियों से सुरक्षा देता है सभी महिलाओं को पेट का उपयोग करना चाहिए सुस्त रहने के लिए महिला है सेनेटरी पेट की उपयोग की आदत डाले उक्त आशा के बिचार, पिछड़ा एवं अल्प संख्यक कल्यान राजे मंत्री सोतमत्र प्रभार कृष्णा गौण ने स्वास्त नारी स्वास्त अमाज कारिकरं के तहत गोविनपूरा इन्डेस्ट्री छेत्रमेयाजत निशुल कal सेनेटरी पैट वित्रन कारिकरं में व्यक्त के ए राजमंत्री गौरण ने कहा कि जो भेने सेनेटरी पैट को उपयोग नहीं करें वे उपयोग करना शुरू करें और पैट के हमीशा उपयोग करने की आदत बनाए उन्होंने कहा कि पैट महिलाओं की आदत में आ है पेड़ कवपयोग निरोगी काया दीता है राजमंत्री गौड ने कहा कि हर महीला चाहती है कि उसकी बच्चे पढ़लिक कर अच्छे नागरिक बने उन्होंने कहा कि परिवार में बच्चों का अच्छे संसकार दे कर संसकार बान नागरिक बनाना हमारी जिम्मेदारी है परिवार में बुजर्गों को अभी सम्मान करें उन्होंने कहा कि भगवान श्री राम और श्री कृष्ण के संसकार बच्चों को दे रामायन के प्रसंगों सी राजमंत्री शर्मती गौण ने अच्छे संसकारों की महता को समझाया राजमंत्री गौण ने कहा कि इश्वर ने महिनाओं को शक्ती दी है उन्हें अन्या उशोषन के विरुद्ध शक्ती को प्यूग करना चाहिए उन्होंने कहा कि मद्रदेश की धरती पर भेन बेटियों के वुरुद अत्याचार करने वालों के वुरुद सरकार सक्त कारिवाई करती है राजी मंत्री गौर्णने कृष्णा समाजिक संस्कृतिक रसंस्ता द्वारा सैनेटरी पैड वित्रन कारिकन के बेटियों ने संस्कृतिक प्रसुतियां भी दी दुनिया कर रही है हमारी जय दुनिया पूझ रही है मात्र शक्ति को तो हमें तो पूझ नहीं है कि आपको अपनी जय को करना है और जिसने अपनी जय ना करी वह जीवय में कभी कुछ कर नहीं सकता क्योंकि इश्वय ने बहुत शक्ति महिलाओं में प्रदान की है तब ही तो हम कहते हैं कि बेहने हमारी इस देश की नारिया हमारी लक्ष्वी सरस्थी और दुनिया का रूप है कि नहीं है एक एक बेहन के अंदर मा लक्ष्वी का स्वरूप है मा लक्ष्वी की शक्ति है मा दुर्गा की शक्ति है मा सरस्थी की शक्ति है अब बेहने बोलेंगे हम तो ये समझी की पारते कि हम लक्ष्मी का स्वरूप है हम दुर्गा का स्वरूप है, हम सरस्वती का स्वरूप है तो मैं आपको बताती हूँ कि आप लक्ष्मी कैसे है कोई बेहन ऐसे नहीं होगी जो नहीं चाहती होगी कि मेरे घर में सुख सम्रती ना आए जब में मंदिर में जाती होगी जब में भगवान के सामने जाती होगी हमेशे सुख सम्रती की काम ना करती है और सुख सम्रती को देने वाली कोन होती है मा लक्षमी होती है तो घर में अगर सुख सम्रती आईगी तो वो आपके कारण आई ही दियोंकि आप लक्ष्मी का स्वरूप हो हर मेह ये चाहती है कि उनके बच्चे पढ़ लिख कर बड़े बादमी बने पढ़ लिख कर उजी नोब्दरी करे पढ़ लिख कर बड़े बड़े पदोपर विराजमान हो और वो इसने चाहती है, क्योंकि उसके अंदर मास्रस्वती का स्वरूब है, वो बच्चों को संसकार नेती है, वो बच्चों को शिक्षित करती है, वो फुद भले ही ना पड़ी हो, लेकिन यहां मेजी मेई एक एक मात्र शक्ति है, जानती है, चाहती है, कि मेरा बच्चा पढ़ना चाहिए, मेरी बेटी पढ़ना चाहिए, मेरा बेटा पढ़ना चाहिए, मैं आशिक्षित रह गई, मैं ना पढ़ पाई, लेकि मेरे बच्चे आशिक्षित नहीं रेना चाहिए, चाहती है कि नहीं चाहती है, सारी बेटी चाहती है, इसके आप सरस हम चाहते हैं कि हमारे अंदर भगवान ने अपाड़ शक्ति दिये हमारे मन को पोमल जरूर बनाया है लेकिन हम इस शक्ति भी प्रदाय की है कि कोई हम पर अत्याचार करे कोई हम पर अन्याय करे तो हमको चंडी का रूप धारण करना है हमें दुर्गा का रूप धारण करना ह और इसलिए कोई की ताकट नहीं होनी चाहिए कि कोई हमारी पेट्यों पर हमारी बेहणों पर गलतरदीगा ॡाल सके हमको अपने अधर की दुरुगा की शक्ती को जाग्रत करना है ये शक्ति अगर हमारे अंदर है तो हमारे दुर्गा की शक्ति है और इसी लिए आप सब दुर्गा स्वरुपा हो आप सब के अंदर दुर्गा की शक्ति है तो मेरे साम देवेटी मेरी लक्षमी सरस्वती और दुर्गा स्वरुपा बेंडों के चंडों में मैं दोनों हाथ जोड़कर कोटी-कोटी प्रणाम करती हूँ। आज आप सब को यह बताते हुए मुझे अपार प्रसनिता है कि मैंने एक संस्ता बनाई और उस संस्ता की जिम्मेदारी हमारी अध्याक्ष शेमती किरन खरेजी को सौपी और इसकी दरेशे से हमने संस्ता बनाई कि हमारी बहुत सारी बेहने इसी हैं जिनको हमारे सहियों की जुरत होती है हमारे मदद की जुरत होती है अपने कामों के माध्यां से तो हम जितनी बेहनों कर पहुंच सकते हैं पहुंचते हैं लेकिन जहां तक हम नहीं पहुंच सकते वहां हमारी संस्ता की बेहने पहुँचकर उन बेहनों की मदद करने का काम करे उनकी सहायता करने का काम करे